नमस्क्रा स्वागत है आपका एशिया न्यूज इंडिया में मैं आनू आपके साथ जारकन की सियासत में कल्पना की होगी एंटी जाने कौन है जिस पर सीम हेमन सोरन खेल रहे दाओ राची जारकन में तेजी से बदलते राजनेती समिकरण के बीच मुख्य मंत्री हेमन सोरन की धरम पदनी कल्पना सोरन अचानक एक सुर्खियों में आ गई है पीजेपी के गुड़ा सांसर डॉक्टर निशीकान दूबे ने जैसे ही ट्वीट कर यह जानकाई दी कि जारकन में भावी जी के ताजपोशी की तैयारी चल रही है इसके बाद राजनेतिक हलकों में इस बात की चर्चा तीज हो गई है कि सीम हेमन सोरन 25 साल बाद बिहार में आरजेडी प्रमुख लालु प्रसाद की तरह ही इतिहास को दोहराना चाते है तब लालु प्रसाद ने मुख्य मंत्री पत छोड़ने से पहले अपनी पत्नी रावडी देवी को बिहार का मुख्य मंत्री बनवा दिया था अब उसी रास्ते पर सीम हेमन सोरन के भी चलने की बाद कही जा रही है हालांकि अभी तक किसी भी स्तर पर ऐसी खबर की पुष्टी नहीं की जा रही है और सिर्फ अटकल बाजी और चर्चा ही करार दिया जा रहा है सक्रिया राजनेती से दूर है वहीं सियम हेमन सोरेन की पत्नी कलपना सोरेन की बात की जाये तो वह अभी तक सक्रिया राजनेती से दूर है हालांकि कई समाजिक कारेक्रमों और पारेवारिक कारेक्रमों में बढ़ चड़कर हिस्सा लेती है कल्पना सोरिन विसेश कर महिलाओ और बच्चों से सम्मंदित कई कारिक्रमों में हिस्सा लेती रही है और अब तक सक्रिया राजनेती में आने की बात से इंकार करती रही है ओडिशा के मयूर्भंज की रहने वाली कल्पना सोरिन की हेमन सोरिन से साथ फरवड़ी 2006 में शादी हुई थी और इनके दो बच्चे निखिल और अंश है उनका परिवार अब भी मयूर्भंज में ही रहता है लेकिन उनका जन्म राची में ही हुआ था और उनके पूरे परिवार का राची से पुराना संबंध रहा है 2006 में जन्मी कल्पना सोरिन राजनेती से दूर अभी कई विवसाइगती वीदियो में शामिल है इस कारण वो राजनेती विरोधियों की निशाने पर भी रही है पिछले दिनों वीजेपी के कई नेताओं ने राजेपाल के समक्षिये सिकायत दच कराई थी कि मुक्यमंद्री हिमन सोरिन ने अपने प्रभाव का इस्तमाल कर अपनी पत्नी के स्वामित्व वाली कंपनी को जमीन दिल्वाने का काम किया है इसके अलावा कल्पना सोरिन के नाम कई भूखन खड़ी मामले में भी बीजेपी नेताओं ने सवाल उठाये है बाकि सभी तमाम खबरों के लिए बने रहे एशिया न्यूज इंडिया के साथ